नमस्कार मैं हूँ अजयादव और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस वे दोस्तों आज के इस खास पेशकश में मैं आपसे बात करने वाला हूँ रैपर बाश्या को लेकर और हनी सिंग को लेकर वेल हनी सिंग और बाश्या जो की काफी बड़ा नाम रहे हैं फिल्म इंडुस्री में भी और साथ ही इनके गानों को लोग करोडों में फॉलो किया करते हैं बहुती कम लोग जानते हैं इस बात को कि बाश्शा और साथ की साथ हनी सिंग ने अपने करियर के शुरुआज शायद साथ में ही की थी लकिन जहां साथ में दोनों पहले काफी ज़ादा नज़र आते थे तो हुआई अब बाश्शा पूरे तरीके से दूरियां बना चुके ह हने सिंग से और तो और अपने एक बयान में उन्होंने हने सिंग को कुछ और ही कह दिया था आईए दिखाते हैं आप वाल बीदे काफी दिनों से ही बाश्शा और हने सिंग को लेकर ना चाने कितनी सारी ही खबरे आप लोग शोशल मीडिया पर सुन रहे होंगे आज हम आपको दोनों से जुड़ी कुछ ऐसी बात ये बताएंगे जिनके बारे में जान अब भी शायद हैरत में पड़ जाएंगे रैपर बाश्शा ने हने सिंग के बारे में ऐसी बात कह दी थी जिसे जानकर उनके फैंस थोड़ा हैरान जरूर हो सकते हैं से ये बात तो काफी पुरानी हो चुकी है लकिन ये भी हम बता दें आपको कि दोनों एक वक्त पर दोस्त हुआ करते थे आखिरकार क्यों दोस्त दुश्मन में बदले और इंडस्ट्री में अगर साथ काम शुरू किया था तो किस वज़ा से दोनों अलग हो गए अगो उताना चाहेंगे कि बाश्चा अपने पुराने दोस्त हनी सिंग को बिल्कुल भी याद नहीं करते वल्करियर की शुरुआद में दोनों ने लंबे टाइम तक एक साथ काम किया था और तो और बाश्चा ने कहा था कि उन्हें अपने दोस्त हनी सिंग की याद वल्कुल भी नहीं आती उन्हें सिर्फ अपने घर और अपनों की याद आती है आपको याद दिलाना चाहेंगे कि बाश्चा के इस बयान ने भी ते दुनों काफी काफी कॉंट्रोवसीज की रेट की थी तुमाई उन्होंने ये भी कहा था कि युवा को संदेश देते हुए कि आजकल ये युवा कूल और अलग दिखने के लिए नशे का सहरा लेते हैं लेकिन नशे के करीब नहीं उससे दूर रहने की बहर ज़ादा जरूरत है बादचान ने ये भी कहा कि वो जैसे है वैसे ही खुटको दिखाते हैं वो म्यूजिक का नशा करते हैं लोगों के प्यार के बजासे ही उन्हें एनरजी मिलती है आपको ये भी आद लाँ चाएंगे कि बादशान ने जैसे ही इस्टेट्मेंट दिया था तो होई लोगों ने इसको हनी से खनेट किया क्योंकि हनी सिंग के नशे को लेकर कई सारी खबरे बीते साल वारल रही थी और कुछ कारण बताय जा रहे थे हनी सिंग के इंडस्ट्री से गायब होने के जिन में से नशाई कारण बताया गया हलाकि हनिसिंग की मानी जायते उनको bipolar disorder हुआ था जिसके चलते हनिसिंग अपना इलाज करा रहे थे तो हुआई इस वज़ा से ही दोनों दोस्त अब बिलकुल अलग नज़र आते हैं दोनों जहां इंडस्ट्री में एक दूसरे से टकराते रहते हैं तो हुआ ही असल जिनकी में आप दोनों एक दूसरे से इतनी अच्छी bonding नहीं है दोनों की जुतनी की शुरुआत में हुआ करती थी वल बाश्ट्रा और हनिसिंग ये दोनों ऐसे सितारे हैं जिनको लेकर नाज़र कितनी सारी खबरे मीडिया में चाही रहती है इसके लावा हमने आज आप से बात की कि कैसे बाश्ट्रा ने हनिसिंग को इंडारेक्ली ही सही लेकिन नशे का आदी वाला वैक्ती कह दिया था इसके लावा ये भी बताया था कि इनसान को म्यूसिक का नशा करना चाहिए ना कि किसी और का वाल ऐसी हिदामा अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल नेक्साइन निउस के जाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें